Hello guys, how are you, कैसे आप सब लोग। आज का जो वीडियो है वो स्पेशली CA Foundation स्टूडेंट्स के लिए, जो क्या है नवंबर 2020 एग्जाम में अपेयर होने वाले हैं। उन बच्चों का एक बहुत मन में दुविधा चल रहा है कि भाई जो हमें सर अब इतना थोड़ा समय बच गया है, जो अभी है आज 18 सितंबर है, हमारे पास कुल मिला के 51 डेज मिले हैं। अगर हम आज को भी काउंट कर लें या आज को छोड़ दें, कुल मिला के अप्रॉक्स हमारा नाइन्थ नवंबर को एग्ज़ाम है फर्स्ट, ठीक है। तो हमें 51 डेज में किस तरीके से Strategy बनानी चाहिए, किस तरी-, किस तरीके से सब्जेक्ट जो है प्रिपेयर करने चाहिए कि हमें क्या है अच्छे मार्क्स आ जाएं और डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट हम पास हो जाएं। और जो बच्चे रैंक का मन बना के बैठे हुए हैं, दिमाग में इस तरीके से स्टडी कर रहे हैं कि मेरा रैंक आना चाहिए, मैं रैंक के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ, तो उन बच्चों के मन में आ रहा है कि मुझे कौन सा सब्जेक्ट पहले करना चाहिए, कितना सब्जेक्ट, कौन से सब्जेक्ट को, अ, ज़्यादा फोकस देना है, कितना टाइम देना है, उसमें कितनी बार रिवीजन होनी चाहिए। तो उन सभी क्वेश्चन का आंसर देने के लिए मैं इस लेक्चर में आपके पास अवेलेबल हुआ हूँ। मेरा नाम है CA Sandeep Arora और मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको जो हमारे पास बहुत ही थोड़ा समय रिमेनिंग बचा है उसमें रिवीजन कैसे करनी है, कौन से सब्जेक्ट को ज़्यादा और कितनी बार आप लोगों को पढ़ना है, जिससे क्या है आप बहुत अच्छे मार्क्स गेन कर पाओ और रैंक हंड्रेड परसेंट ले पाओगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारे पास जैसे कि आपको पता है कुल मिला के चार सब्जेक्ट्स हैं। ठीक है जी, पहला सब्जेक्ट जो हमारे पास है वो है हमारा principles and practices of accounting. ठीक है जी, इन शॉर्ट हम लिख देते हैं अकाउंट्स। अकाउंट्स आपके पास हंड्रेड मार्क्स का है। ठीक है जी, अब आपको पता है ये सारा का सारा पेपर जो है ये रिटर्न है, सब्जेक्टिव है। अब देखिए जो रिटर्न पेपर है उसमें तो आपकी प्रिपरेशन इस तरीके से होनी चाहिए कि आपको लिखने की प्रैक्टिस ज़रूर होनी चाहिए अच्छे से। हम लोग क्या है फटाफट धड़ाधड़ क्या करते हैं, सम करने शुरू कर देते हैं, कई तो कैलकुलेटर पे ही चल देते हैं। एग्ज़ाम में क्या प्रॉब्लम आ जाती है, वहाँ पर हमें लिखने में, प्रेजेंटेशन देने में प्रॉब्लम आ जाती है कि देखिए सम तो ऑलमोस्ट सभी बच्चों के ठीक होंगे। मान लीजिए सौ बच्चों ने पेपर दिया, सौ में से साठ बच्चों का पेपर बहुत अच्छा हुआ, उन्होंने अकाउंट जो है क्लियर कर लिया। अब देखिए साठ परसेंट सत्तर परसेंट रिजल्ट तो अस्सी परसेंट रिजल्ट तो आ नहीं सकता, तो क्या होगा। अब देखिए अच्छे मार्क्स किसको दिए जाते हैं, बहुत अच्छे मार्क्स किसको दिए जाते हैं, जो बच्चे क्या है प्रॉपर वर्किंग नोट बनाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको नोट कर लीजिएगा। वर्किंग नोट अच्छे से बनाते हैं, प्लस जो कैलकुलेशंस हैं, जो कैलकुलेशंस हैं अच्छे से दिखाते हैं। मान लीजिए आपने फाइनल अकाउंट कर रहे थे आप, ठीक है, फाइनल अकाउंट कर रहे थे आप, उसमें बैड डेट का पॉइंट है, प्रोविज़न फॉर बैड डेट का, फर्दर बैड डेट का पॉइंट है, ओल्ड प्रोविज़न का पॉइंट है, वो आपने क्या किया, वो आपने क्या किया, सीधा ही bad debt to bad debt लिख के, ठीक है, सीधा ही अमाउंट लिख दी टोटल करके आपने। उसके अलावा या फिर कोई एडजस्टमेंट थी, लॉस बाय फायर के लिए एडजस्टमेंट थी या किसी और चीज़ के लिए एडजस्टमेंट थी, वो एडजस्टमेंट आपने शो ही नहीं करी, वर्किंग शो ही नहीं करी उसकी, तो इंस्टीट्यूट को मौका मिल गया, पेपर चेक करने वाले को मौका मिल गया कि आपके नंबर किस तरीके से काट रहे हैं हमें। उसको पूरा का पूरा मौका मिल गया कि भाई ये बच्चे ने खुला छोड़ दिया कि मार्क्स काट लो मेरे, ठीक है ना। तो वर्किंग नोट जरूर दिखाना है, कैलकुलेशन ये दो प्लस दो चार कैसे आया जरूर दिखाना है। अब देखिए ये दो प्लस दो चार वाली बात जो है उसको मैं कंप्लीट कर देता हूँ कि आपको क्या यहाँ पे सावधानी बरतनी है, यहाँ पर आपको क्या मिस्टेक नहीं करनी है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देखिए आप लोगों ने क्या किया, कोई कैलकुलेशन कर रहे हो आप, कमीशन थी मान लीजिए सेल का टेन परसेंट थी, तो सेल का टेन परसेंट आपने सीधा ही क्या किया, to commission profit and loss account में डेबिट साइड लिख दिया, ठीक है जी। अब आपने क्या किया, वो तो लिखा ही नहीं कि भाई सेल इतनी उसका टेन परसेंट, आपने कहा कि चलो अमाउंट ही निकालना है, कैलकुलेटर पे निकाला फटाफट लिख दिया। आपने सोचा कि दस नंबर का क्वेश्चन था, मैंने तो सारा कुछ कर दिया है, मेरी बैलेंस शीट भी टैली कर गई है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट अच्छे से बन गया है, सब कुछ मेरे को दस बटा दस मिलने चाहिए। अब आप सोच लीजिए आपको दस में से हार्डली पाँच या छः नंबर देंगे, वो तीन चार नंबर काट लेंगे सही होने के बावजूद। अब खुद सोचिए आपने जो पेपर आपको हंड्रेड परसेंट आता था, हंड्रेड परसेंट आपने अच्छे तरीके से किया। अब ऐसा तो नहीं होता सौ नंबर का पेपर है, सौ नंबर ही हंड्रेड परसेंट आपका बेस्ट हुआ है, हंड्रेड में से सिक्सटी सेवेंटी परसेंट मान लीजिए आपका बेस्ट बेस्ट हुआ है, बहुत अच्छा हुआ है, ट्वेंटी मार्क्स का एवरेज हुआ है और दस दस पंद्रह नंबर का, बीस नंबर का बहुत पुअर हुआ है। तो आप खुद सोचिए पुअर वाले में से तो वैसे ही नंबर नहीं देंगे वो, एवरेज वाले में से फिफ्टी फिफ्टी आप लगा लीजिए, और जो सही भी हुआ है उसमें से भी आपने उनको इंस्टीट्यूट को मौका दे दिया, भैया मुझे फेल कर दो, फेल नहीं तो एटलीस्ट मुझे साठ सत्तर अस्सी नब्बे की लाइन में जाने मत दो। तो वहाँ पर आपने सबसे बड़ी मिस्टेक ये कर दी कि आपने मौका दे दिया इंस्टीट्यूट को, पेपर चेकर को कि भाई मेरे मार्क्स काट लो। तो ऐसा हमें नहीं करना है, ऐसा मौका बिल्कुल नहीं इंस्टीट्यूट को देना है। सबसे पहले रिटर्न नोट, वर्किंग नोट बनाने हैं अच्छे से, प्लस कैलकुलेशन दिखानी है, प्लस प्रेजेंटेशन अच्छी होनी चाहिए आपकी, ठीक है ना। प्रेजेंटेशंस से मतलब यहाँ पर क्या है, जर्नल एंट्री का प्रॉपर जो डेट का कॉलम, पर्टिकुलर का कॉलम, ठीक है, अब डेबिट क्रेडिट का कॉलम, वो प्रॉपर बनाने हैं आपको, दिखाने हैं। और अगर कहीं पे नरेश जनरल एंट्री वाला है, नरेशन भी आपको देनी है, ठीक है। एक मिनट एक्स्ट्रा लग जाएगा, कोई बात नहीं। अगर आपने समझ लीजिए मतलब जो टू द बेस्ट वाला आपको पेपर आता है पहले उसकी आपको एग्ज़ाम में अटेम्पटेशन करनी है, वो तो हम जब एग्ज़ाम से पहले डिस्कस करेंगे, ठीक है। मतलब क्या है, आपको लिख के देखना है। यहाँ पर ये तीनों चीज़ें बताने का कारण क्या था, यहाँ पर जो प्रैक्टिस करनी है आपको वर्किंग नोट के साथ करनी है, कैलकुलेशन आपको जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आपको पेपर में लिखने की आदत नहीं होगी। पेपर में आप हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली भूल जाओगे। कई बच्चों की क्या होती है, नहीं नहीं मैं पेपर में लिख लेता हूँ, नहीं नहीं मैं पेपर में हैंड राइटिंग अच्छी करता हूँ। और भैया आज आपने हैंड राइटिंग गंदी की है तो पेपर में कैसे अच्छी कर लोगे, ठीक है ना। हम अलग कोई इंसान थोड़ी ना पैदा हुए हैं कि भाई यहाँ पर यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, कुछ कैलकुलेशन शो ही नहीं कर रहे, कुछ प्रेजेंटेशन नहीं दे रहे, गंदी सी हैंड राइटिंग में पेपर कर रहे हैं और, और टेस्ट दे रहे हैं या फिर हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, और पेपर में जाके सीधा ही हम बहुत अच्छे तरीके से बहुत कलाकार बन जाएंगे हम। ऐसा नहीं होता कभी भी, गलती होगी होगी, ठीक है जी। अकाउंट्स में सबसे ज़्यादा आपको जो फोकस, सबसे ज़्यादा रिवीजन जो करनी है आपको किन चैप्टर्स की करनी है, final account, BRS, share capital, debenture, NPO, ठीक है जी, कंसाइनमेंट। ये चैप्टर मान लीजिए आपके सबसे इंपॉर्टेंट हाई वेटेज वाले हैं। अब आप कहोगे कि सर पार्टनरशिप तो आपने छोड़ ही दिया, पार्टनरशिप सबसे आपको बाद में रिवाइज करना है क्योंकि पार्टनरशिप आपने प्लस टू में भी किया हुआ है और आपका जो यहाँ पे सिलेबस है वो बहुत ज़्यादा है पार्टनरशिप का। जितनी देर में आप पार्टनरशिप रिवाइज करोगे उतनी देर में ये छः चैप्टर रिवाइज कर पाओगे। इसलिए इसके साथ एक चैप्टर और बहुत इंपॉर्टेंट, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, बहुत ही आसान, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर हो चुका है अब जब से हमारे पास रिटर्न पेपर हुआ है, ठीक है जी। तो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, ये सात चैप्टर आपको बहुत अच्छे से कम से कम दो तीन बार रिवाइज करने हैं, ठीक है। अगर आप 80 90 70 80 90 की लाइन में जाना चाहते हो तो ये सात चैप्टर जो है आपके बहुत ही सुपर वे में होने चाहिए, ठीक है जी। और जो मैंने आपको मेन मूल मंत्र बताया जो जिसकी वजह से बच्चों के मार्क्स नहीं आते, ठीक है ना, वो क्या है, वर्किंग नोट ना देना, कैलकुलेशन शो ना करना और पुअर प्रेजेंटेशन। ये बहुत बड़ी मिस्टेक्स होती हैं हम स्टूडेंट्स की, ठीक है जी। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे सब्जेक्ट की तरफ। दूसरा सब्जेक्ट आपका law, business laws and business correspondence and reporting, BCR। अब देखिए ये आपको पता है ये 60 मार्क्स का है आपका और BCR 40 मार्क्स का है।
ये 60 मार्क्स का बहुत ही इजी पोर्शन है, ठीक है जी। अब जो बच्चे देखिए, आप लोग प्लस टू में पास मार्च में हुए हो, अभी तक आपने फर्स्ट सेमेस्टर की B.Com फर्स्ट सेमेस्टर की प्रिपरेशन कर ली होगी, उसमें कुछ चैप्टर आप लोगों ने contract, sales of goods act, ठीक है, ये आप लोगों ने किस हर यूनिवर्सिटी में सिलेबस में होता है, ये फर्स्ट सेमेस्टर में ही लॉ होता है, ठीक है जी, मर्केंटाइल लॉ। तो ये सब्जेक्ट आपने लॉ का कुछ सिलेबस जो है B.Com में भी कर रखा है, यहाँ पर भी कर रखा है, तो बहुत अच्छे से यहाँ पर रिवीजन हो सकती है, ठीक है ना। सबसे ईजी और सबसे जो है स्कोर खींचने वाला जो एरिया है वो बिजनेस लॉ का है, ठीक है ना। बहुत ही छोटे छोटे कंपनीज लॉ, बहुत थोड़ा पोर्शन है, बहुत ही थोड़ा सिलेबस है, ठीक है, कुछ ही पेजेस है, ट्वेंटी थर्टी पेजेस है, बहुत ही मज़ेदार तरीके से आप इसमें मार्क्स स्कोर कर सकते हो। विद सेक्शन आप लिख के इसको अच्छे तरीके से क्या है यहाँ पर भी बहुत अच्छी लाइन में जा सकते हो, ठीक है जी। और बिजनेस कोरस्पॉन्डेंस रिपोर्टिंग छोटे छोटे चैप्टर हैं, काफ़ी सारे हैं, ठीक है। इसमें आपको उसके बाद जो भी आपको लगता है, जितना भी आपको लगता है टाइम कि इतना टाइम देना चाहिए, ठीक है जी, जो आपकी प्रिपरेशन है, क्योंकि कुछ चैप्टर बहुत आसान है, कुछ आपके ग्रामर वगैरह राइटिंग स्किल्स वाले हैं वो थोड़े से, ठीक है, अटपटे से हैं, ठीक है। तो उसके बाद मैं बच्चों बात करूंगा पेपर नंबर थ्री के ऊपर। पेपर नंबर थ्री बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा। पेपर नंबर थ्री हमारा कौन कौन सी चीज़ें हैं हमारे पास? नंबर एक मैथ, नंबर दो लॉजिकल रीजनिंग, नंबर थ्री स्टैट्स। यहाँ पे आपको पता है जो इजी पोर्शन है वो आपका लॉजिकल रीजनिंग ट्वेंटी मार्क्स का बहुत आसान है, फोर्टी मार्क्स का जो स्टैट है वेरी इजी है, ये भी फोर्टी मार्क्स का बहुत आसान है। आपको क्या है, सबसे पहले स्टैट शुरू करनी है, सबसे पहले रिवाइज जो करना है वो स्टैट, पहली प्रेफरेंस देनी है आपको स्टैट को। अब सर ऐसा क्यों, मुझे फर्स्ट प्रेफरेंस स्टैट को क्यों देनी चाहिए? क्योंकि स्टैट बहुत आसान है, सेंट्रल टेंडेंसी आपका विद इन आवर हो जाएगा, ठीक है जी, इंडेक्स नंबर देखते देखते ही हो जाएगा, टाइम सीरीज आधे घंटे में हो जाएगा रिवाइज अगर आप कर रहे हो तो। मतलब क्या है, हार्डली तीन दिन में आपका स्टैट का पूरा सिलेबस हो जाएगा, अगर आपका प्रोबेबिलिटी और डिस्ट्रीब्यूशन जो है, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है वो थोड़ा सा अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, ठीक है जी। मतलब क्या है, इसमें भी बहुत अच्छे तरीके से हम मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। लॉजिकल रीजनिंग आपको पता है गिनती के पांच चैप्टर हैं, बहुत ही थोड़ा सा सिलेबस है, बहुत ही आसान है, ठीक है जी। तो इसमें भी हार्डली आपको क्या है, एक या दो दिन, मैक्सिमम दो दिन लगा लीजिए, दो दिन में आपका रिवीजन हो सकता है। मतलब क्या है, अब आपको कितनी टाइम करना चाहिए, अकाउंट्स तो कॉन्टिन्यूसली चलते जाइए, आप चलते फिरते खाना खाते हो, खाने खाने के बाद वो प्रोविज़न रिवाइज करते जाइए, ठीक है। लॉ है खास करके, ठीक है, लॉ को भी खाना खाने के बाद, ठीक है, जब भी आप घूम रहे हो, पार्क में घूम रहे हो, अपने छत पे घूम रहे हो, सैर कर रहे हो, ठीक है, तो रिवाइज करते रहिए। मतलब क्या है, स्टैट और लॉजिकल रीजनिंग पे सबसे ज़्यादा फोकस करना है और बहुत अच्छे से फोकस करना है।
अब आते हैं मैथ के ऊपर। मैथ में कुछ सेलेक्टिव से चैप्टर हैं जिनकी वेटेज बहुत अच्छी है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आगे भी बहुत काम आने वाले हैं, ठीक है जी। सबसे ज़्यादा मैं आपको कहूँगा कि बहुत ज़्यादा वेटेज वाले जो चैप्टर हैं, जैसे कि आपको भी हल्का सा पता होगा, सबसे पहले है हमारा टाइम वैल्यू ऑफ मनी, दूसरा है हमारा परमुटेशन एंड कम्बिनेशन, तीसरे नंबर पे हमारा आ जाता है परमुटेशन एंड कम्बिनेशन हो गया हमारा, टाइम वैल्यू ऑफ मनी हो गया, एपी एंड जीपी बहुत आसान है। चौथा आपका रेशो वाला chapter number one, chapter ratio proportion, sorry ratio proportion indices और लॉगरिथम, ठीक है ना। तो ये आपको पहले बहुत अच्छे से करने हैं, खास करके टाइम वैल्यू ऑफ मनी और परमुटेशन एंड कम्बिनेशन, इनकी कम से कम आपको 40 से 50 परसेंट, चालीस से 50 परसेंट का मतलब आप समझ ही रहे हो, 40 नंबर हमारी मैथ की प्रपोर्शन है, 40 नंबर टोटल रेशो है, वेटेज है, और 40 में से समझ लीजिए 16 से 20 नंबर का पेपर जो है इन दोनों चैप्टर में से आपको दिख जाएगा, ठीक है ना। कम से कम 16 से 20 नंबर का, ठीक है, एटलीस्ट 12 से 15 नंबर का तो ज़रूर मिलेगा, कम से कम 12 से 15 नंबर का, ठीक है जी। उसके बाद एपीजी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, चैप्टर 1 भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये चैप्टर ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा आपको रिवाइज करने हैं, जितनी बार दो बार तीन बार आप कर सकते हो तो, ठीक है। उसके बाद बाकी सिलेबस तो आपको करना ही है, ठीक है ना। जैसे डिफरेंशियल कैलकुलस है, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, ठीक है, इसमें थोड़ा सा बेशक आप ढीला छोड़ भी दोगे, एक दो नंबर आ जाएंगे, कोई बात नहीं, ठीक है, क्योंकि इतनी देर में हम काफ़ी और सिलेबस रिवाइज कर सकते हैं, कुछ और भी कर सकते हैं, ठीक है जी। अब आते हैं बच्चों हमारा last subject BCK and business economics. BCK आपको पता है 40 मार्क्स का है, इकोनॉमिक्स आपको पता है 60 मार्क्स की है, ठीक है जी। बीसीके 40 मार्क्स का है, बिल्कुल नया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, आपको अच्छे से करना है, ठीक है। बीसीके में कुछ चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे इंट्रो इंट्रो टू बीसीके है, ठीक है, इंट्रोडक्शन टू बीसीके है, बिजनेस एनवायरनमेंट है, बिजनेस फैसिलिटेटर्स है, छोटा सा चैप्टर है, इसमें से भी काफ़ी अच्छी वेटेज आती है, ठीक है ना, और टर्मिनोलॉजी है। और सबसे जो बड़ी बात है, जो टाइप्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन वाला चैप्टर है, आपको क्या है उसमें कुछ सेलेक्टिव, वहाँ पर आप लोगों को क्या है थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, वहाँ पर रट्टेबाजी ज़्यादा चाहिए, ठीक है ना। वहाँ पर आपको कोशिश करिए, बीसीके का जो है स्कोप बहुत लिमिटेड सा है, वहाँ पर क्वेश्चन जो है डिफिकल्टी लेवल हाई नहीं हो सकता, ठीक है ना, इसलिए आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करिए इस पोर्शन में, इस बुक में। और दूसरा 60 मार्क्स वाला पोर्शन इकोनॉमिक्स, ये आपने प्लस टू में भी पढ़ रखा है, ठीक है, और यहाँ पर भी अच्छे से पढ़ रखा होगा, तो बहुत ही आसानी से आपको सिलेबस हो गया होगा। डिमांड एंड सप्लाई है, ठीक है, अपना प्रोडक्शन एंड कॉस्ट है, फॉर्म्स ऑफ मार्केट है, मतलब इस पूरे के पूरे सिलेबस को आप इकोनॉमिक्स को मैं चैप्टर में ही नहीं बोलूँगा, यहाँ पर आप सारा सिलेबस अच्छे से करिए ये वाला सब्जेक्ट, क्योंकि आपको कम से कम दो बार इसकी रिवीजन चाहिए, दो बार कम से कम इसकी रिवीजन चाहिए अगर आप रैंक गेन करना चाहते हो, ठीक है। तो बच्चों आज के वीडियो में इतना ही, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे क्या है जब भी हम नेक्स्ट वीडियो डालें तो आपको क्या है नोटिफिकेशन आ जाए और इस तरीके की वीडियो हम लोग डालते ही रहते हैं। आज के वीडियो में इतना ही बच्चों, थैंक यू।